हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की कॉम्पिटिटिव सीरीज है और आज का लेक्चर जो है वो एक डिमांडिंग लेक्चर है। आप लोगों की कमेंट मैंने पढ़े थे, आप लोगों की डिमांड थी कि मैम N.K. Bose पे और भी बहुत सारे थिंकर्स का नाम है, जैसे डिसूजा हैं, दीपांकर गुप्ता हैं, तो इस पे भी आप लोगों ने बोला है कि मैम लेक्चर बना दीजिए। तो आ, हम लोग आज सबसे पहले जो है वो N.K. Bose के बारे में चर्चा करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आ, मैं अगर अपनी बात करूँ तो मुझे ऐसा था कि जो ugcnet के जो 26 थिंकर्स हैं पहले उसको कंप्लीट करूँगी वन बाय वन, क्योंकि एक एक लेक्चर ही काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जाता है। तो सोची थी कि पहले 26 थिंकर्स कंप्लीट कर लेंगे, इसके बाद से फिर आगे का जो सिलेबस रहेगा वो कवर करेंगे। और जहाँ तक बात करूँ कि आप लोगों को लगता होगा कि बहुत टाइम हो गया, मैंने काफ़ी समय से ये कहा था और कंप्लीट नहीं हुआ, तो मैं चूँकि अकेले हूँ, अकेले ही सब कुछ टाइप करती हूँ और कंटेंट तैयार करती हूँ, फिर लेक्चर बनाती हूँ, तो थोड़ा टाइम लग जाता है। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगी कि जो भी आप लोगों के अगर रिक्वेस्ट होते हैं उस पर मैं पूरा ट्राई करती हूँ कि जितनी जल्दी हो सके, जितना जल्दी पॉसिबल हो, मैं आप लोगों को ज़रूर लेक्चर प्रोवाइड कराऊँ। N.K. Bose की यदि बात करूँ तो ये आप सभी को पता है कि Sabhyatavadi Paripekshya से आते हैं। और सबसे पहले हम लोग इनकी इमेज देख लेते हैं, तो ये nirmal kumar bose हैं। जीवन परिचय की यदि बात करें तो अच्छा, स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि ये जो कंटेंट है मैं विकिपीडिया पे तो बहुत सर्च की, लेकिन हिंदी में मुझे कोई ख़ास कंटेंट मिला नहीं। तो फिर मैंने और भी जगह सर्च किया और कुछ किताबों को देखा, तो मुझे ऐसा लगा कि एक मुझे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी रांची का N.K. Bose पे कंटेंट मिला, जो कि एक अपने आप में कंप्लीट कंटेंट है और मैं ये कह सकती हूँ कि 99% इसमें कवर होता है। तो मुझे जो ये कंटेंट है वो सबसे ज़्यादा सही लगा, सूटेबल, प्लस इसमें मैंने कुछ अपने से भी ऐड किए। तो यह आप लोगों का ये मैं कह सकती हूँ कि N.K. Bose को एक कंप्लीट डिटेल में हम लोग इस लेक्चर में समझने वाले हैं। जीवन परिचय की यदि बात करें तो इनका अगर हम जीवन काल देखें 1901 से 1972, इनका जन्म 22 जनवरी 1901 को बंगाल अविभाजित के कलकत्ता, जो कि अब कोलकाता में है, हुआ था। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो बंगाल का विभाजन हुआ था वो 1905 में हुआ था, और चूंकि ये 1901 में इनका जन्म हुआ था तो उस समय बंगाल जो था वो विभाजित कंडीशन में नहीं था।
बोस अपने माता-पिता की इकलौती संतान थे। उनके पिता डॉक्टर थे, जिनका नौकरी की वजह से लगातार तबादला होता रहता था। यही वजह है कि बोस की विद्यालयी शिक्षा बिहार, बंगाल और उड़ीसा में हुई। तो एरिया की वजह से ही आप लोग एक माइंड में बिठा सकते हैं कि n. K. Bose का जन्म जो है वो कोलकाता में हुआ था। तो उधर से जो भी बाउंड्री अगर आप लोग देखें कि पास में क्या एरिया है, लगभग लगभग तो बिहार है, बंगाल है, बंगाल तो है ही है, उड़ीसा, ये ऐसे स्टेट हैं जहाँ से इनका काफ़ी कुछ जुड़ाव रहा। वर्ष 1921 में बोस ने भूगर्भशास्त्र में बीएससी कर कलकत्ता के प्रेसिडेंसी कॉलेज से स्नातक किया। इसके बाद उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज में ही एमएससी भूगर्भशास्त्र में दाखिला लिया, अर्थात जियोलॉजी में। लेकिन उन्हीं दिनों महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन से प्रभावित होकर उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया और सक्रिय रूप से आंदोलन में उतर गए। बाद में बोस उड़ीसा चले गए। वहाँ मंदिरों के स्थापत्य कला को लेकर ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मंदिरों के स्थापत्य कला पे किसने अध्ययन किया है, तो काफ़ी कुछ डिटेल में n. K. Bose जी ने किया है। तो इसको लेके उनका रुझान बढ़ा और वह उड़ीसा के मंदिरों को देखने आने वाले लोगों को इनके बारे में व्याख्यानात्मक तरीके से जानकारी देने लगे। ऐसे ही एक अवसर पे कलकत्ता विश्वविद्यालय के कुलपति ने बोस को सुना तो वो उनसे प्रभावित हुए बिना रह ना पाए। उन्होंने बोस से मुलाकात की और उन्हें अपने विश्वविद्यालय में मानव विज्ञान विभाग से परास्नातक अर्थात पोस्ट ग्रेजुएशन का अध्ययन पूर्ण करने का सुझाव दिया। बोस को यह प्रस्ताव भा गया। 1923 में उन्होंने एक बार फिर प्रेसिडेंसी कॉलेज में एमएससी में दाखिला लिया, लेकिन इस बार वो भूगर्भ विज्ञान न लेके बल्कि मानव विज्ञान से एडमिशन लेते हैं। इस दौरान बोस ने भारत में बसंतोत्सव, ये इनका थीसिस का टॉपिक था, भारत में बसंतोत्सव, तो इस शोध प्रबंध को इन्होंने लिखा था, जिसके जरिए उन्होंने भारत में सांस्कृतिक विस्तार का वर्णन किया। स्नातकोत्तर कर लेने के बाद बोस को उड़ीसा, जो कि अब ओडिशा है, के जुआंग जनजाति के लोगों पर अध्ययन करने के लिए रिसर्च फेलोशिप हासिल हुई। तो अगर ये प्रश्न आता है कि जुआंग जनजाति पे किसने अध्ययन किया है, तो यहाँ पे नाम आता है n. K. Bose का। वर्ष 1930 तक बोस जुआंग लोगों के बीच रहे, लेकिन फिर महात्मा गांधी के नमक सत्याग्रह में शामिल होने के लिए निकल पड़े। यहाँ पे आप लोगों को एक बात समझ में आ रही होगी कि जो n. K. Bose थे, अर्थात nirmal kumar bose थे, वो महात्मा गांधी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। वर्ष 1931 में बोस को ब्रिटिश पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जेल में रहने के दौरान बोस ने महात्मा गांधी पर अध्ययन के साथ विचार और लेखन भी किया।
जेल से छूटकर बोस एक बार फिर कलकत्ता विश्वविद्यालय लौट आए। यहाँ वह मानव विज्ञान विभाग से जुड़ गए और बतौर असिस्टेंट लेक्चरर पुरातत्व अर्थात आर्कियोलॉजी का अध्यापन प्रारंभ करते हुए कई खुदाई कार्यों में हिस्सा लिया। वर्ष 1942 में महात्मा गांधी के आह्वान पर भारत छोड़ो आंदोलन सॉरी प्रारंभ हुआ तो बोस एक बार फिर स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़े। ब्रिटिश शासन ने फिर बोस को गिरफ्तार कर लिया। इस बार उन्हें तीन साल के लिए दमदम जेल में बंद रखा गया। हालांकि जेल से छूटने के बाद उन्हें लेक्चररशिप तो जो दोबारा मिल गई थी, लेकिन 1946 में वह महात्मा गांधी के नोआखली अभियान में फिर से शामिल हो गए। तो काफ़ी करीबी से n. K. Bose जो हैं वो महात्मा गांधी से जुड़े रहे। भारत की ब्रिटिश दासता से आज़ादी के बाद बोस वर्ष उन्नीस सौ अंठावन से बहत्तर तक दक्षिण एशिया क्षेत्र में भाषा, पुरातत्व, स्थापत्य, संस्कृति, सभ्यता आधारित मानव विज्ञान जर्नल जो था मैन इन इंडिया के संपादक रहे। तो ये भी अपने आप में बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछ दिया जाता है। इसके अलावा Bose anthropological survey of India के निदेशक भी रहे हैं। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ दिया जाता है जो कि आप लोगों को याद रखना है। उन्नीस सौ सड़सठ से बहत्तर तक बोस ने S C S T commissioner का पद भी संभाला था। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछ दिया गया है। मानव विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य पर बोस को बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की ओर से वर्ष 1948 में एन नडेल गोल्ड मेडल से नवाजा गया। तो ये भी एक फैक्ट, इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोगों को याद रखना है। उन्हें उन्नीस सौ छियासठ में भारत सरकार से पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। अब बोस का योगदान क्या रहा है या हम देखें तो बोस का क्या प्रभाव है समाजशास्त्र के अगर हम नज़रिए से देखें तो यहाँ हमें यह समझना आवश्यक है कि बोस ने किन तात्कालिक परिस्थितियों में लेखन कार्य प्रारंभ किया था। बोस ने जब अपना शोध लेखन शुरू किया उस दौरान भारत ब्रिटिश उपनिवेश था और देश भर में स्वतंत्रता को लेकर व्यग्र उत्कंठा थी। बोस उस बंगाल में पले बढ़े थे जो ब्रिटिश दासता से आज़ादी हासिल करने के लिए एक के बाद एक कई आंदोलनों का गवाह बन रहा था। इसके साथ ही वहाँ सामाजिक सुधारों को लेकर भी आंदोलन तेज हो रहे थे। बोस ने उस वक्त स्नातक किया जब महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारतीय स्वतंत्रता का संघर्ष अपने चरम पर था। उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया।
जिसने उनके कार्यों को अलग पहचान दिलाई थी। उन्नीस सौ बीसवीं से, सॉरी, उन्नीसवीं से लेके बीसवीं शताब्दी, अर्थात हम ये कहें कि जो 1801 से लेके और जो 1900 हम ये कह सकते हैं कि निन्यानवे तक का टाइम अगर हम देखें तो ये टाइम पीरियड आप लोगों को 19वीं और 20वीं शताब्दी के बीच का बोलेंगे। तो बोस की तरह ही अधिकतर भारतीय शोधकर्ता लेखक भारत की सांस्कृतिक विभिन्नताओं के बावजूद राष्ट्रीय एकता, समग्रता और अखंडता को लेकर गंभीर थे। क्योंकि विभिन्नताएं तो थी, अंग्रेजों का शासन भी हमें उस समय देखने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे मुद्दा ये उठ रहा था कि किस प्रकार से हम इनको एक सूत्र में बांध सकें। वह दौर स्वतंत्रता संघर्ष और स्वतंत्रता के बाद नए राष्ट्रवाद के उदय का था। ऐसे में आज़ादी के बाद यह आवश्यक था कि भाषा, धर्म, जाति, परंपरा, रीति रिवाज और विरासती पहचानों की विभिन्नताओं के बावजूद उन तत्वों की तलाश की जाए जो भारत के अलग-अलग क्षेत्रों, संस्कृतियों को एक सूत्र में बांधते हों और इनके जरिए भारत को समग्र रूप से एक बनाया जाए। अकादमिक तौर पर देखें तो बोस के दौर में भारत में मानव विज्ञान अध्ययन अध्यापन की स्थापित शाखा नहीं थी। भारत बोस के शुरुआती दौर के मानव विज्ञानियों अर्थात Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, D P Mukherjee इनमें से एक थे। इन भारतीय विज्ञानियों के शोध अध्ययन की शुरुआत करने तक ब्रिटिश विशेषज्ञ ही प्रशासनिक आवश्यकताओं के लिए भारतीय जनसमूहों से संबंधित जानकारियां एकत्र कर रहे थे। यहाँ यह तथ्य उल्लेखनीय है कि ब्रिटिश विशेषज्ञों की ओर से किए जाने वाले शोध कार्यों और फील्ड वर्क का मुख्य उद्देश्य जो था वो ब्रिटिश उपनिवेश को मजबूत करना ही था। यहाँ पे एक विचारक आते हैं चौधरी, इन्होंने बोस को ऐसे वास्तविक भारतीय विचारक और स्वदेशी मानव विज्ञानी बताया है जिन्होंने सिर्फ औपनिवेशिक उद्देश्यों से भारतीय समाज के अध्ययन पर सवाल खड़ा किए। पश्चिमी तौर तरीके से मानव विज्ञान के अध्ययन का प्रशिक्षण लेने के बावजूद बोस ने भारतीय सभ्यता के अध्ययन को लेकर अपना खुद का तरीका विकसित किया था। तो यहाँ पे आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि इनको Sabhyatavadi Paripekshya से क्यों जोड़ के हम समझते हैं।
बोस ने कला, मंदिर स्थापत्य, पुरातत्व, भौगोलिक भूगर्भी, जाति व्यवस्था, जनजाति यानी हर पहलू पर भारतीय सभ्यता के विकास को लेकर लेखन किया। इसके अलावा गांधी के विचारों पर उनका लेखन भी महत्वपूर्ण है। बोस ने बंगाली और अंग्रेजी दोनों भाषाओं को अपने लेखन का माध्यम बनाया। उनका लेखन सिर्फ किताबों, निबंध, शोध प्रबंध, रिपोर्ट, आर्टिकल के रूप में ही उपलब्ध नहीं है, बल्कि उन्होंने आत्मकथात्मक चित्रण अर्थात ऑटोबायोग्राफिकल स्केच, उपाख्यान अर्थात एंसीडोट्स, यात्रा वृत्तांत अर्थात ट्रेवलोगस और कथनात्मक अर्थात नैरेटिव लेखन भी किया है। उन्होंने culture and society in India, ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो कि आप लोगों को याद रखने हैं। तो ये पहली बुक दिख रही है culture and society in India, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है इनकी, उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी उन्नीस सौ इकसठ में, peasant life in India, I study in Indian unity and diversity, very very important book है इनकी, उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित हुई थी। और the structure of Hindu society जो कि उन्नीस सौ इकसठ में प्रकाशित हुई थी, समेत कई किताबें इन्होंने लिखी थी। मैन इन इंडिया जो इनका जर्नल था, the Calcutta review, science and culture, Calcutta geographical review जैसे जर्नलों में उन्हें उन आ, उनके कई लेख प्रकाशित हुए थे। देश के विभिन्न भागों में भ्रमण के विवरण पर आधारित उनकी व्यक्तिगत जो डायरी है वो है परिव्रजाकार डायरी, एक यात्री की डायरी। इसका अर्थ होता है यात्रा वृत्तांतों का एक अहम प्रामाणिक दस्तावेज है। प्रारंभ में बोस जो थे वो फ्रेंच बोआस और अल्फ्रेड कोबर के विभिन्नताओं के सिद्धांत और पार सांस्कृतिक विश्लेषण से प्रभावित थे। अपने शोध अपने पहले शोध प्रबंध भारत में बसंतोत्सव में उन्होंने इसी विभिन्नताओं के सिद्धांत को ध्यान में रखकर काम किया, जिसमें उन्होंने समान सांस्कृतिक विशेषताओं वाले भौगोलिक क्षेत्रों पर अध्ययन करते हुए विस्तार के केंद्र का विश्लेषण किया है। इसी तरह एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के निदेशक पद पर रहते हुए मटेरियल कल्चरल ट्रेड सर्वे, ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये एक एक फैक्ट है, के जरिए उन्होंने भारत का सांस्कृतिक नक्शा तैयार किया था। तो ये एक अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान इनका रहा है कि भारत का सांस्कृतिक नक्शा तैयार करना। और ये कब किए थे? जब ये एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के निदेशक थे, उस समय material culture culture trade survey के द्वारा किए थे।
इसके माध्यम से उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों की भाषाई पारंपरिक समानताओं के आधार पर देश के सांस्कृतिक क्षेत्रों अर्थात कल्चरल जोन का निर्धारण और पहचान किया था। इस अध्ययन ने बोस को भारत की विभिन्न मिट्टी के बर्तन निर्माण, धातु शिल्प, हथकरघा आदि के अध्ययन को समझने के लिए काफ़ी कुछ योगदान किया, या ये कहें कि उनको उत्प्रेरित किया, या ये कहें कि वो इन सब चीज़ों से काफ़ी प्रभावित हुए। यहाँ पे दिया गया है कि आखिर में इनकी लाइफ स्टाइल कैसी थी N. K. Bose की। तो बोस बेहद कम निजी ज़रूरतों वाले व्यक्ति थे। साधारण जीवन और उच्च विचार उनके जीवन का लक्ष्य था। उनके जीवन को साधारणतम बनाए रखने के लिए अन्वेषणों का प्रमाण उनकी वेशभूषा थी, जिसे वह खुद डिजाइन करते थे। वह ऐसे कपड़े पहना करते थे जिसमें कई जेब हों। उनकी हर जेब का खास उपयोग होता था, जिसमें वह मग, सीटी, टूथब्रश और टॉर्च से लेकर तमाम जो डेली के उपयोग की वस्तुएं हैं वो रखा करते थे। इससे टैगोर की आविष्कारशीलता और गांधी का सूक्ष्मवाद स्पष्ट परिलक्षित होता है उनके लाइफ में। तो ये भट्टाचार्य ने कहा है और ये है N. K. Bose के बारे में कहा गया। मंदिर, मठ, स्थापत्य जैसे हस्तशिल्प तकनीकों, ग्रामीण परिवेश, जनजातीय परंपराओं के बृहद विश्लेषण का अवसर प्रदान किया। बोस बोआ के, फ्रेंच बोआस की बात हो रही है, यहाँ पे बोआ लिखा हुआ है, शोध के अधिष्ठापन के सिद्धांत और वैज्ञानिक प्रमाणों के बिना शोध के व्यापकीकरण की आलोचना के दृष्टिकोण से प्रभावित थे। यही वजह है कि बोस के इन अध्ययनों का लक्ष्य भारत की विभिन्नताओं को समझने जानने के लिए प्रचुर मात्रा में साक्ष्य और आंकड़ों का एकत्रीकरण था। बोस मैलिनोव्स्की के कार्यपरक दृष्टिकोण से भी प्रभावित थे। उन्होंने सोल ऑफ कल्चर सिद्धांत का उपयोग अपनी पुस्तक कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी में किया है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोग याद रखिएगा कि जो सोल ऑफ कल्चर थ्योरी है इसका उपयोग इन्होंने अपनी बुक कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी में किया है। हालांकि उन्होंने कार्यपरक सिद्धांत के उस अनैतिहासिक या अहिस्टोरिकल कहें, अर्थात जो हिस्टोरिकल नहीं है, दृष्टिकोण को नकार दिया जो सभ्यता संस्कृति के विकास में इतिहास के योगदान को महत्वपूर्ण नहीं मानता है। अर्थात वो मानते हैं कि सभ्यता और संस्कृति का यदि विकास होता है तो उसमें इतिहास का योगदान होता है।
बोस जिस व्यक्ति के कार्यों से सर्वाधिक प्रभावित हुए वह थे महात्मा गांधी। तो यहाँ पे बात निकल के आ चुकी है कि सबसे ज़्यादा ये प्रभावित हुए थे महात्मा गांधी से। गांधी का बोस के व्यक्तिगत जीवन से लेकर अकादमिक उपलब्धियों पर गहरा असर था। बोस महात्मा गांधी के नज़दीकी लोगों में शामिल थे और नोआखली अभियान के दौरान वह महात्मा गांधी के निजी सचिव भी रहे। महात्मा गांधी के निधन तक बोस का उनके साथ लंबा संबंध संपर्क बना रहा। बोस ने खुद को गांधी के विचारों के अध्ययन और उनकी स्थापना के लिए समर्पित कर दिया। बोस ने गांधी और उनके दर्शन पर अपने पुस्तक जो लिखे हैं वो है सेलेक्शंस ऑफ गांधी। ये सिर्फ गांधी पे बुक लिखी गई है nirmal kumar bose के द्वारा, तो ये आप लोग याद रखिएगा। 1934 में लिखी गई थी सेलेक्शंस ऑफ गांधी। दूसरी बुक है स्टडीज ऑन गांधीज़म, तो ये 1940 में लिखी है। My days with Gandhi very very important book है जो कि आप लोगों को याद रखना है, 1953 में लिखी गई थी। और Mahatma Gandhi and one world 1966 में इनका समग्र व्यापक लेखन है। बोस के अध्ययन का तरीका आखिर में क्या है, पर्सपेक्टिव क्या था इनका, तो ये हम लोग समझेंगे। Bose approach to study Indian society, तो इंडियन सोसाइटी को अध्ययन करने के लिए इनका क्या पर्सपेक्टिव रहा है, तो हम सभी को पता है कि सिविलाइजेशनल अप्रोच इनका रहा है, अर्थात Sabhyatavadi Paripekshya इनका देखने को मिलता है। अपनी विभिन्नता सॉरी भारत अपनी विभिन्नताओं और समृद्ध सांस्कृतिक विरासतों के लिए जाना जाता रहा है। यह दुनिया की प्राचीन सभ्यताओं में से एक है। लिखित परंपराओं की विस्तृत श्रृंखला के साथ यहाँ जनजातियाँ, आदिवासी, ग्रामीण और शहरी समुदाय एक साथ रहते हैं। N k Bose, सुरजीत सिन्हा और बर्नार्ड कान ने भारतीय समाज और सामाजिक ढांचे को समझने के लिए भारत की इस समृद्ध और विभिन्नताओं वाली विरासत को ही आधार बनाया है। तो जब हम लोग Civilizational Perspective को पढ़ते हैं तो इसमें N k Bose और सुरजीत सिन्हा को जरूर पढ़ते हैं, यही हमारे सिलेबस में आता है। इसीलिए इस परिप्रेक्ष्य को ही सभ्यतागत दृष्टिकोण से परिभाषित किया गया है। इसके तहत गांव, जाति, जनजाति जैसे भारतीय समाज के विभिन्न तत्वों पर विचार किया जाता है। इस तरह सभी समूह और समुदाय सभ्यता के अभिन्न अंग के तौर पर देखे और समझे जाते हैं। यह दृष्टिकोण सभ्यता के विभिन्न पहलुओं के अंतर संबंध, ऐतिहासिक स्थिति परिवर्तन अर्थात चेंज ट्रांसफॉर्मेशन को भी सामने रखता है। इस प्रकार अनेकता में एकता अर्थात यूनिटी इन डाइवर्सिटी विश्लेषण का मुख्य फोकस बन जाता है।
शोध में इतिहास की भूमिका क्या होती है ये हम लोग देखते हैं। इतिहास और परिवर्तन N. K. Bose के मानव विज्ञान अध्ययन के दो मुख्य अवयव रहे हैं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, इतिहास और परिवर्तन। बोस के विश्लेषण शोध में इतिहास की अहम भूमिका रही। भारतीय समाज के अध्ययन में इतिहास ने बोस को न सिर्फ अतीत में झांकने का अवसर प्रदान किया, बल्कि विषय अध्यापन की आ, सॉरी विषय अध्ययन की कार्यशैली तय करने में भी काफ़ी मदद की है। हालांकि जिस इतिहास के जरिए बोस ने अपना अध्ययन आगे बढ़ाया वह सांख्यिक नहीं बल्कि परिवर्तनशील रहा। इसके जरिए बोस ने भारतीय समाज के निश्चित संरचना में रहते हुए समय के साथ खुद को विकसित करने के तरीकों को अभिलिखित किया। इस प्रकार सामाजिक ढांचे को लेकर निश्चित समयावधि में अभिलेखनीय परिवर्तन आता है। जैसे कि उदाहरण के लिए बंगाल में जाति व्यवस्था के अध्ययन के दौरान उन्होंने पाया कि उपनिवेश काल से पहले जाति व्यवस्था के कारण बंगाल में जो सामाजिक संरचना थी वह ब्रिटिश आगमन के बाद धीरे धीरे नष्ट होने लगी थी। विज्ञान, अनुभव और अधिष्ठापन अर्थात science, empiricism and inductive method के बारे में देखते हैं कि N. K. Bose का क्या विचार है। बीसवीं सदी में मेलिनोस्की, रेडक्लिफ ब्राउन जैसे अधिकतर मानव विज्ञानियों का मानना था कि मानव जाति का अध्ययन विज्ञान है। यही वजह थी कि वे निरीक्षण, आंकड़ों के संग्रह, वर्गीकरण, कूटबद्धीकरण, पुष्टि, सत्यापन के जरिए उद्देश्यों के सुरक्षित अनुमान स्थापित करने की वैज्ञानिक प्रक्रिया को इस तरह के अध्ययन के लिए आवश्यक मानते थे। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रारंभ में समाजशास्त्र को एक एज ए साइंस स्थापित करने की कोशिश की जा रही थी, तो जिसमें जिस तरीके से हम साइंस में एक्सपेरिमेंट करके और रिजल्ट निकालते हैं, सेम यही चीज़ हम समाज पे भी लागू कर रहे थे। बोस भी अध्ययन के लिए वैज्ञानिक दृष्टिकोण को उपयुक्त मानते थे, किंतु वह अनुभववाद के जरिए अधिष्ठापन को भी अध्ययन का हिस्सा मानने वाले मानवविज्ञानी थे। अधिष्ठापन का अर्थ क्या होता है? अधिष्ठापन का अर्थ उस दृष्टिकोण से है जो आंकड़ों के संग्रह से प्रारंभ होता है और फिर सिद्धांत के प्रतिपादन तक पहुंचता है। तो सीधी सी बात यह है कि जब हम साइंटिफिक वे से हम किसी तथ्य को समाज में ढूंढते हैं, उस पर रिसर्च करते हैं, उसका रिजल्टेंट क्या है वो देखते हैं, तो इसी को अधिष्ठापन कहते हैं।
यह निगमन जो होता है वो डिडक्टिव विश्लेषण के उस तरीके से उलट है जिसमें पहले किसी सिद्धांत की परिकल्पना की जाती है और फिर शोध के जरिए इसे सिद्ध किया जाता है। तो अधिष्ठापन जो होता है वो निगमन का अपोजिट होता है। अधिष्ठापन के तरीके में सिद्धांत शोध जो होता है वो सिद्धांत जो होता है वो शोध के बाद आता है, अर्थात पहले हम शोध करते हैं बाद में थ्योरी बनाते हैं, जबकि वहीं पे हम निगमन में क्या करते हैं, पहले थ्योरी होती है और उससे हम देखते हैं, शोध करते हैं। इस पूरी प्रक्रिया में प्रचुर मात्रा में आंकड़े जुटाए जाते हैं, वर्गीकृत किए जाते हैं और इसके बाद पैटर्न और नियमों के जरिए इनका परीक्षण किया जाता है, जो सिद्धांत के प्रतिपादन में सहायता करता है। बोध की सॉरी बोस की यह विधि फ्रेंच बोआस के समान थी, जो अधिष्ठापन के तरीके पर दृढ़ थे। वस्तुतः बोस बोआस की और उनके दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। पर्यवेक्षण का महत्व क्या होता है, इंपॉर्टेंस ऑफ ऑब्जर्वेशन, इस पे क्या कहते हैं n k bose? तो चक्रवर्ती ने बोस की व्यक्तिगत डायरी परिव्राजकर नोट्स के अध्ययन से पाया कि बोस एक उत्सुक प्रेक्षक और समालोचक थे। चक्रवर्ती ने डायरी में उनके फील्ड वर्क की विस्तृत जानकारी का अध्ययन किया। वह एक उदाहरण देते हैं जिसमें बोस ने प्रागैतिहासिक मनुष्य और उसके कौशल का वर्णन किया है। उस काल में यह माना जाता था कि आदिम मनुष्य जो है वो अनसिविलाइज्ड था, अर्थात सभ्यताहीन था, निम्न कोटि का था और अविकसित था। बोस ने प्रागैतिहासिक और आज के मानव समुदाय के शिल्प कौशल का तुलनात्मक अध्ययन कर इस धारणा पर सवाल खड़ा किया। बोस ने अपने अध्ययन में वनों में रहने वाले लोगों की उत्कृष्टता और शक्ति के उन बिंदुओं को स्थापित करने पर जोर दिया जिसके बूते वे बेहद सीमित संसाधनों और विषम परिस्थितियों के बावजूद जीवन को संभव बना पाने में सक्षम रहे हैं। बोस ने अपने शिक्षक से दूसरे व्यक्ति के दृष्टिकोण के साथ रखते हुए अपने पर्यवेक्षण करने की सीख पाई थी। इसी तरह उन्होंने अपने छात्रों को भी स्वतंत्र विचार करने के लिए हमेशा प्रेरित किया। यही वजह थी कि बोस अपने छात्रों को यह विषय बताते थे जिस पर अध्ययन किया जाना है और इसके लिए उन्हें फील्ड में भी भेजा जाता था, लेकिन उन्हें इस तरह प्रशिक्षित किया गया कि वे स्वतंत्र अध्ययन कर सकें। बोस मानते थे कि पर्यवेक्षण मानव विज्ञान अध्ययन का महत्वपूर्ण साधन है। तो ऑब्जर्वेशन को इन्होंने बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया है। इसी कारण बोस अपने छात्रों को शोध के प्रचलित तरीके यानी पहले से तैयार प्रश्नावली और कार्यानुक्रम अर्थात शेड्यूल के बिना फील्ड में भेजते थे ताकि वे अपने नज़रिए से आकलन कर सकें। अर्थात प्रश्न भी वहाँ पे उनकी उन्हीं के मन में उठे कि आखिर में क्या इन सब सिचुएशन को देख के और क्या मन में प्रश्न उठते हैं और उसके उत्तर क्या निकलते हैं। इस तरह उनके छात्र पूर्व कल्पित विचारों के बजाय फील्ड वर्क के दौरान सामने आने वाली चुनौतियों से स्वयं व्यावहारिक तौर पर अध्ययन करने में सक्षम बने। सामाजिक उद्धार के लिए ज्ञान अर्थात knowledge for social emancipation. Bose के लिए शोध कार्य सिर्फ ज्ञान हासिल करने का माध्यम नहीं था, बल्कि इसे वह सामाजिक और राजनीतिक उद्धार का जरिया मानते थे। क्योंकि जब हम फील्ड वर्क करते हैं तो वहाँ पे आखिर में वहाँ क्या कमियाँ हमें दिख रही हैं, उसमें क्या सुधार की गुंजाइश है, इन सब पे भी हम विचार करते हैं। यही वजह है कि अपने एकेडमिक करियर को दांव पर लगाकर भी उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में उतरने की ज़रूरत महसूस की थी। वह मानते थे कि ज्ञान का उपयोग समाज के कल्याण और बेहतरी में होना चाहिए। उड़ीसा के जुआंग जनजाति पर शोध के दौरान वहां रहते हुए बोस ने किसी समुदाय पर संकट के दौरान शोधकर्ता की भूमिका पर गहराई से विचार किया। इसकी वजह यह थी कि तत्कालीन जुआंग समुदाय जो था वो कुपोषण का शिकार था और मलेरिया बड़ी तेजी से फैल रहा था, लेकिन बोस चाह कर भी तब उनकी मदद नहीं कर पा रहे थे। यहाँ पे एक कथन है n. K. Bose का, इन्होंने लिखा है माई डेज विथ गांधी में, वैज्ञानिक शोध मेरी वास्तविक वृत्ति अर्थात स्वधर्म, हमारा आखिर में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारा धर्म क्या कहता है, रहा है। पूर्ण विवेक के साथ राजनीतिक अभियानों से जुड़ना मेरे लिए मात्र आकस्मिक कर्तव्य या अपधर्म का पालन ही था। ये है n. K. Bose का कथन और ये माई डेज विथ गांधी में इन्होंने लिखा है। भारत में जाति व्यवस्था पे n. K. Bose के क्या विचार हैं? जाति व्यवस्था भारतीय समाज का एक महत्वपूर्ण पहलू है, ये हम सभी को पता है, जो भारतीय समाज को सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और अन्य दूसरे आयामों से अभिन्न रूप से संबंधित करती है। अधिकतर शोधकर्ताओं ने भारतीय जाति व्यवस्था का अध्ययन अलग-अलग तरीके से अपनी सुविधानुरूप किया है, लेकिन बोस ने भारतीय जाति व्यवस्था पर जो अध्ययन किया वह न सिर्फ विभिन्न जातियों की संस्कृति और जीवन शैली को सामने लाता है, बल्कि इनमें समय के साथ आए परिवर्तनों और जनजाति समुदायों के अंतर संबंधों को भी प्रकट करता है। बोस के अनुसार वर्तमान में जाति व्यवस्था अतीत के अवशेष मात्र हैं। प्रारंभ प्रारंभिक दौर में इस व्यवस्था का लक्ष्य सेवा के विभिन्न उद्देश्यों की पूर्ति था। यह सामाजिक परस्पर निर्भरता और एकता की ऐसी व्यवस्था थी जो लोगों के पारस्परिक संबंधों के साथ मानव और समाज के संबंधों का अहम सूत्र थी। जाति व्यवस्था का अर्थ ऐसी सामाजिक संगठन से था जिसमें उत्पादन, वितरण जैसी आर्थिक गतिविधियां अलग अलग जातियों के बीच वितरित थी, स्थापित थी। भारतीय जाति व्यवस्था में व्यक्ति के व्यवसाय का निर्धारण जन्म से होता था, अर्थात वंशानुगत था, और सदस्यों के लिए विभिन्न दायित्वों का निर्वहन करना उनका कर्तव्य था। बोस ने अपने अध्ययन में यह पाया कि जाति व्यवस्था ग्रामीण समुदाय में किसी जाति के सदस्यों को गैर प्रतिद्वंदी, आत्मनिर्भर और सुनिश्चित रोजगार की उपलब्धता के माध्यम से आर्थिक और सांस्कृतिक सुरक्षा प्रदान करने का जरिया थी। इसके अतिरिक्त जाति व्यवस्था विभिन्न सांस्कृतिक व्यवसायों को अपनाने की स्वतंत्रता प्रदान करती थी। बोस यह भी मानते थे कि दृढ़ और श्रेणीबद्ध जाति व्यवस्था किसी व्यक्ति को यह स्वतंत्रता भी प्रदान करती थी कि वह संन्यास से जुड़ सके, अर्थात एसेटिसिज्म से जुड़ सके। वह यह स्वतंत्रता उस स्थिति में किसी सेफ्टी वाल्व की तरह काम करती थी जब कोई व्यक्ति स्वयं को व्यवस्था के अंतर्गत खुद को दबाव में या अनुपयुक्त पाता था। फिर भी ब्रिटिश शासन के आगमन के साथ जाति व्यवस्था नए आर्थिक दौर के साथ साथ धीरे धीरे नष्ट होती गई। तो N. K. Bose बिल्कुल क्लियर मानते हैं कि जो जाति व्यवस्था हमें, जो औपनिवेशिक शासन आया था, ब्रिटिश शासन आया था, उसके पहले देखने को मिलती थी, वो बाद में नष्ट होती चली गई थी। बोस मानते हैं कि जाति व्यवस्था देश की आर्थिक विभिन्नताओं के कारण पारंपरिक शास्त्रीय वर्ण व्यवस्था पर पूरी तरह खरी नहीं उतर सकी, लेकिन उन्होंने अपने अध्ययन में जाति व्यवस्था के उन लाभकारी पहलुओं को ग्रहित करने का पूरा प्रयास किया है जो आज भी उपयोगी है। सभ्यतागत दृष्टिकोण पर दृष्टिकोण पर शोध करते हुए बोस ने जाति व्यवस्था को भारतीय समाज, संस्कृति और सभ्यता का अभिन्न अंग माना है। उन्होंने जाति को सामाजिक एकजुटता का जरिया मानते हुए इसे विभिन्नताओं वाले देश में एकता और एकीकरण का माध्यम माना। बोस के अनुसार जाति व्यवस्था के कारण हिंदुत्व सांस्कृतिक महासंघ अर्थात फेडरेशन ऑफ कल्चर्स बन गए। इससे यह विभिन्न जातियों के बीच जीवन शैली, भोजन, वेश के आधार पर विभिन्नताओं और अंतरों वाले सांस्कृतिक व्यवसायों का जरिया भी है। दूसरी ओर अंबेडकर ने जाति व्यवस्था को निम्नतर व्यवस्था के रूप में प्रस्तुत किया है, जो अलग अलग जाति के सदस्यों की भूमिकाएं, सामाजिक स्थिति, अधिकार और दायित्वों का निर्धारण कर श्रेणीबद्ध असमानता का निर्माण करती है, अर्थात ग्रेडेड इनइक्वालिटी का निर्माण करती है। ये मानना था अंबेडकर का। अंबेडकर के अनुसार यह श्रेणीबद्ध व्यवस्था समाज के एक वर्ग अर्थात उच्च वर्ण को विशेषाधिकार प्रिविलेजेस प्रदान करती है, वहीं अन्य वर्ग अर्थात निम्न वर्ग या जो अस्पृश्य वर्ण थे इनके उत्पीड़न का माध्यम भी बनती है। जबकि बोस के अनुसार जाति व्यवस्था उत्पीड़क शोषक नहीं है, बल्कि यह आर्थिक व्यवस्था और सांस्कृतिक तत्व है। भारतीय संस्कृति पे बोस के विचार क्या रहे हैं ये हम लोग देख लेते हैं। तो संस्कृति क्या है, सबसे पहले इसको किस प्रकार से बोस ने डिफाइन किया है। बोस मानते थे कि संस्कृति मानव समुदाय के जीवनप्रद आवश्यकताओं की संतुष्टि से संबंधित है। संस्कृति मनुष्य की जैविक जरूरतों की पूर्ति पर संतुष्टि का सिद्ध माध्यम है। पशुओं से इतर अर्थात हटके मनुष्यों के भाषा वह साधन है जो क्षमताओं के उपयोग और दूसरे मनुष्यों से सीखने का जरिया है। यह न सिर्फ सांस्कृतिक गतिविधियों को स्थिरता और संस्थापन प्रदान करती है, बल्कि इन्हें एक से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरित करने का माध्यम भी बनती है। भोजन शैली, जीवन शैली, रीति रिवाज, विश्वास, वेशभूषा संस्कृति के वे पहलू हैं जो परस्पर संबद्ध हैं। इससे इनमें से किसी एक में भी परिवर्तन दूसरे पहलू में परिवर्तन का कारण बन जाता है। इस प्रकार संस्कृति एकीकृत है और इसे इसके घटकों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, ये मानना है n. k. Bose का। हालांकि बोस ने वैज्ञानिक विश्लेषण की सुविधा के लिए इन्हें अलग-अलग करके देखा है। चूँकि बोस मानते हैं कि संस्कृति मानव जीवन की आवश्यकताओं से जुड़ी हुई है, उन्होंने हिंदू धर्म ग्रंथों में वर्णित मानव जीवन लक्ष्यों अर्थात अर्थ अर्थात आर्थिक इच्छाएं, काम, दैविक इच्छा सॉरी दैहिक इच्छाएं, मोक्ष अर्थात आध्यात्मिक इच्छाओं में संस्कृति को बांटकर देखा है। तो यहाँ पे इन्होंने संस्कृति को तीन भागों में बांटा है, अर्थ, काम और मोक्ष। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। ये जो है ये हिंदू जो धर्म ग्रंथ हैं उसके द्वारा जो ऐसे है कि मानव जीवन के क्या लक्ष्य हैं, तो ये बात की है n. k. Bose ने। बोस बताते हैं कि इन तीन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मनुष्य पारंपरिक तरीकों के अनुरूप कार्य व्यवहार करता है, जिसे आचार कहा जाता है। आचार की चार अवस्थाएं हैं, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। वस्तु अर्थात पदार्थ, क्रिया अर्थात गतिविधि, संहति अर्थात सामाजिक संस्था और तत्व अर्थात व्यक्तिगत विश्वासों पर आधारित विचार।
बोस किसी व्यक्ति के पारिवारिक जीवन के उदाहरण से इसे समझते हैं, जिसके माध्यम से वह आचार के घटक, वस्तु, संगति और तत्व के जरिए अर्थ और काम की संतुष्टि प्रदान करता है। सांस्कृतिक परिवर्तन क्या होता है ये हम लोग देखते हैं अभी। बोस भारतीय सभ्यता का यूरोपियन सभ्यता से तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। तो इन्होंने यूरोपियन जो सभ्यता था उससे भारतीय सभ्यता की तुलना की थी। बोस बताते हैं कि पूंजीवाद और व्यक्तिवाद के हावी होने से यूरोप की सभ्यतागत भावना पर गहरा असर हुआ है। यूरोपीय सभ्यता व्यक्तिवादी और प्रतिस्पर्धी है, जो वहाँ की कला, स्थापत्य और खेलों से दृष्टिगोचर होता है। दूसरी ओर प्राचीन काल से भारतीय सभ्यता जो है वो जाति व्यवस्था से संबद्ध रही है, जो सामाजिक एकता और परस्पर संबंधों निर्भरता पर आधारित है। बोस बताते हैं कि जाति व्यवस्था ने भारत में प्रतिद्वंदिता और व्यक्तिवाद को बढ़ावा देने के बजाय एकता और सामूहिकता को पोषित किया है। इसे आचार और व्यवहार की आंतरिक व्यवस्था ने भारतीय सभ्यता को विशिष्ट सांस्कृतिक रूप प्रदान किया है। ये विश्वास और विचार संस्कृति के मूल की स्थापना करते हैं, जिनमें समय और अनुभव के साथ परिवर्तन होता है, जिसे संस्कृति की आत्मा माना जाता है। बोस मानते हैं कि संस्कृति जो होती है वो स्थिर नहीं है। यह संस्कृति की वर्तमान भूमिका से बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति और संपूर्ण संतुष्टि नहीं हो पाने की स्थिति में समय और ज़रूरतों के हिसाब से परिवर्तनशील है। तो संस्कृति को इन्होंने स्थिर न मानते हुए बल्कि परिवर्तनशील माना है। संस्कृति का अनुसरण करने वाले लोग ज़रूरतों और संकट काल के हिसाब से रचनात्मकता के माध्यम से इसमें परिवर्तन करते जाते हैं। इस प्रकार जीवन और संस्कृति के बीच निरंतर परस्पर क्रियात्मक संबंध बना रहता है। दुर्खीम, क्रोबर और कुछ मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट विचारकों के संस्कृति को सुपर ऑर्गेनिक मानने के विचार से बोस सहमत नहीं है। तो ये एक डिफरेंस दिखता है जो कि दुर्खीम क्रोबर के जो विचारों से इनकी सहमति नहीं बन पाती है। जहां दुर्खीम क्रोबर ने कहा है कि संस्कृति जो है वो सुपर ऑर्गेनिक है, ये उस बात से सहमत नहीं है। यहाँ सुपर ऑर्गेनिक का अर्थ ऐसी व्यवस्था से है जो व्यक्ति से ऊपर हो और उस पर बलपूर्वक अपना प्रभाव डालती हो। जैसे कि हमारे यहाँ जो भी नॉर्म्स हैं, वैल्यूज हैं, तो ये हम देखेंगे कि आ, हमारे ऊपर एक दबाव डालती हैं, नियंत्रण का काम करती हैं। तो सेम वैसे ही संस्कृति जो होती है वो व्यक्ति से, व्यवस्था से ऊपर होती है, जो कि हमारे ऊपर दबाव डालती है।
इसके कारण व्यक्ति संस्कृति के लिए गौण और अधीन बन जाता है। दुर्खिम मानते हैं कि भारत में जाति व्यवस्था और धार्मिक रीतियां व्यक्ति को बाधित करती हैं और इनका असर इतना व्यापक है कि इन्हें स्थापित करने में व्यक्ति का भी कोई मूल्य साझा मूल्य नहीं समझा जाता है, अर्थात व्यक्ति की कोई वैल्यू वहाँ पे नहीं है, जो है वो संस्कृति है। यहाँ तक कि व्यक्ति खुद भी समझौता करके और इन्हें स्वीकार कर लेता है, क्योंकि हमारे आ, समाज में, हमारी संस्कृति में यही है तो हमें भी यही करना चाहिए। दूसरी ओर बोस बताते हैं कि संस्कृति परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है, क्योंकि व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए संस्कृति को अनुसरित करता करता है। व्यक्ति को संस्कृति बाधक नहीं बनाती, बल्कि सांस्कृतिक परिवेश में सक्रिय और महत्वपूर्ण भूमिका निर्वहन करने का अवसर प्रदान करती है। तो यहाँ पे यही कह सकते हैं कि बोस का अपना अलग नज़रिया है कल्चर को देखने का, वहीं पे दुर्खिम और क्रोबर का अपना एक अलग नजरिया सॉरी नज़रिया है। यह मानव जीवन और संस्कृति का परस्पर संबंध है जो संस्कृति को संतुलन की स्थिति में रखता है। यद्यपि यह संभव है कि रूढ़ियों के चलते परिवर्तन के उदाहरण बहुत ही कम मिल सकते हैं। संस्कृतियों का संपर्क अर्थात कांटेक्ट ऑफ कल्चर्स क्या होता है? अपनी प्रख्यात पुस्तक कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी, जो कि 1961 में प्रकाशित हुई थी, में बोस ने मानव और संस्कृति के संबंधों की व्याख्या करने के साथ इस पर भी प्रकाश डाला है कि जैविक आवश्यकताओं के अनुरूप किस तरह सांस्कृतिक परिवर्तन होता है। बोस दो बिंदुओं पर फोकस करते हैं। पहला है कि कोई सांस्कृतिक विषय वस्तु अर्थात जो कल्चरल ऑब्जेक्ट होता है किस तरह एक समुदाय से दूसरे समुदाय तक हस्तांतरित होता है। अगर हम बात करें जैसे आप हमारे अपने भारतीय समाज में हम देखेंगे अपनी संस्कृति में तो ऐसे बहुत ऐसे तत्व हैं जो कि हम लोग जो पश्चिमी संस्कृति है वहाँ से ले लिए, या पश्चिमी संस्कृति में बहुत ऐसे तत्व होंगे जो हमारे देश से भी देखने को मिलेंगे। दूसरा, दो संस्कृतियों का परस्पर संपर्क किस तरह दोनों संस्कृतियों के आंतरिक स्वरूप में परिवर्तन को प्रेरित करता है। इसके जरिए बोस यह भी अध्ययन करते हैं कि ये परिवर्तन सामान्य और व्यापक होते हैं या नहीं होते हैं। बोस स्पष्ट करते हैं कि यदि आर्थिक और सामाजिक रूप से कोई संस्कृति सफल है तो उसके स्वरूप में बदलाव नहीं होते हैं, लेकिन यदि यह किन्हीं कारणों से नाकाम रहती है, विशेषतः आर्थिक पहलू के लिहाज से, तो लोग पलायन कर जाते हैं। क्योंकि ऐसी संस्कृति का अर्थ ही क्या है जहाँ पे हम अपनी जीवन का निर्वाह न कर पाएँ।
या पलायन समान वातावरण परिस्थितियों वाले भू क्षेत्र की ओर से ओर जाने के रूप में भी हो सकता है और कुछ ऐसी नई व्यवस्थाओं को अपनाने से भी जो समाज की आर्थिक स्थिति को नुकसान से रोके। उदाहरण के लिए बोस बताते हैं कि जन्म नियंत्रण अर्थात जो बर्थ कंट्रोल होता है, इसके जरिए जनसंख्या को संतुलित कर खाद्य श्रृंखला और जीवन मानकों को स्तरीय बनाने रखने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार लोगों की स्थापित रीतियों में भी परिवर्तन से भी बचा जाता है। भारतीय इतिहास से सांस्कृतिक संघर्ष के कुछ उदाहरणों के जरिए बोस सांस्कृतिक परिवर्तन की वजह रही मानसिक परिस्थितियों का मूल्यांकन करते हैं। इसकी बजाय इसके बजाय या इसके अलावा वह उन कारकों पर भी प्रभाव प्रभाव डालते हैं जो विशेषताओं के चयन और मानव के जैविक स्वरूप को व्याख्यायित करते हैं। बोस ने इन्हें मानव जाति विज्ञान की सांस्कृतिक समस्याएं बताया है। उड़ीसा पे जो इन्होंने अध्ययन किया था ये हम लोग देख लेते हैं। तो उड़ीसा की स्थिति की बात करेंगे तो सबसे पहले हम हिंदू करके टॉपिक एक दिया हुआ है, इसमें देखते हैं कि क्या है। तो दसवीं से तेरहवीं सदी तक उड़ीसा स्वतंत्र और समृद्ध राज्य था। उस काल के राजाओं की मंदिरों के निर्माण में विशेष रुचि थी, जिसने स्थापत्य, हस्तशिल्प, चित्रकारी के माध्यम से लोगों के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए हैं। वे विद्वत ब्राह्मणों का सम्मान करते थे और उन्हें दान स्वरूप जमीनें देते थे। किंतु विभिन्न आक्रमणों के दौरान हुई लूटपाट में उड़ीसा की समृद्धि नष्ट होती गई और राजाओं से संबद्ध कलाकार रोजगार के अवसर समाप्त होने से निर्धन होते गए। इसका सीधा असर उड़ीसा की संस्कृति को कला और ज्ञान के नष्ट होने का बड़ा नुकसान हुआ। आर्थिक रूप से सामने आए इस अभाव ने उड़ीसा की संस्कृति के कुछ विशेष लक्षणों को समाप्त कर दिया, आर्थिक व्यवस्थाओं को अस्त व्यस्त कर दिया और जाति व्यवस्था के स्वरूप में भी परिवर्तन ला दिया, जो कि पहले से आनुवांशिक रूप से पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रहा था। उदाहरण के तौर पर बोस बताते हैं कि खंडेत जो पहले सैनिक हुआ करते थे, बाद में किसान बन गए। जुआंग जनजातियों पे बोस क्या कहते हैं, इसको हम लोग समझेंगे। हिंदू धर्म से परिचय से पूर्व जुआंग जनजाति की आजीविका का साधन जो था वो शिकार और स्थानांतरण कृषि था, जिसे झूम कृषि भी हम बोलते हैं। तो ब्रिटिश उपनिवेश की स्थापना के बाद जंगलों को संरक्षित किया गया, तो ये दोनों साधन लुप्त होने लगे। इन दोनों अकाल का सामना करने के बाद जुआंग जनजाति को हिंदुओं की तरह खेती के परिष्कृत स्वरूप को अपनाना और हल जैसे उपकरणों को उपयोग में लाना सीखना पड़ा।
लेकिन इसमें असफल रहने पर उन्होंने टोकरियां बुनना, अन्य लोगों के लिए जंगल से ईंधन की आपूर्ति करने का काम प्रारंभ कर दिया। यह कार्य मुख्यतः जुआंग महिलाएं करती थीं। इससे होने वाले आय से वे नमक, कपड़े, शराब आदि खरीदा करते थे। इस तरह वे हिंदू आर्थिक व्यवस्था से गहरे जुड़ते चले गए और धीरे-धीरे हिंदू समाज की एक नई जाति के तौर पर सामने आ गए। जुआंग लोग अपने जनजातीय पारंपरिक त्योहारों के अलावा हिंदुओं की तरह लक्ष्मी, धर्म जैसे हिंदू देवी देवी देवताओं का पूजन करते हैं। इसके अतिरिक्त सांस्कृतिक परिवर्तन के फलस्वरूप उनकी भाषा में भी काफ़ी अंतर आ गया है। इसी तरह का असर छोटा नागपुर के मुंडा समुदाय में भी नजर आता है। हिंदुओं और मुंडा समुदाय के लोगों के मतभेदों के दौरान मुंडा लोग ईसाई मिशनरीज के संपर्क में आए, जिसके कारण मुंडा जनजाति के अधिकतर लोग जो हैं वो धर्मांतरित हो गए, अर्थात उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया, जिसका असर उनकी पुरातन सांस्कृतिक रीतियों में बदलाव के तौर पर सामने आया। उन्होंने टेलरिंग, जालियां बुनने, बढ़ई आदि का व्यवसाय प्रारंभ कर दिया, लेकिन उड़ीसा में आर्थिक परिवर्तन उतना गहरा नहीं रहा जितना कि मुंडा और जुआंग जनजातियों के सामने आया। पारंपरिक व्यवसायों में नुकसान होने पर लोगों ने अपने ही स्थानों पर रहते हुए दूसरे व्यवसायों को अपनाना शुरू कर दिया, लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में धार्मिक विश्वासों और सामाजिक परंपराओं का अधिक प्रभाव नहीं हुआ। दूसरी ओर जुआंग जैसी पर्वतीय जनजातियों के मामले में आर्थिक तौर पर मजबूत दूसरी संस्कृतियों ने उन्हें जीवन के लिए अर्थात सर्वाइवल के लिए उत्पादन में नाकाम अपनी पुरानी व्यवस्था को छोड़कर नए सक्षम रोजगारों को अपनाना पड़ा था, या जो नए तरी तौर तरीके थे उसको अपनाना पड़ा। बोस बताते हैं कि मुंडा और जुआंग जनजातियों की संस्कृति के नष्ट होने के पीछे एक बड़ा कारण दोनों जनजातियों के लोगों में अपनी परंपराओं को लेकर गर्व का अभाव रहा है। उनको ऐसा लगता था कि हमारी परंपराएं ऐसी नहीं है जिन पे हम गर्व कर सकें। वह कहते हैं कि सांस्कृतिक संपर्क की प्रक्रिया में दूसरी संस्कृति में विलय होने वाली संस्कृति के लोगों में यदि गर्व की अनुभूति रहती है तो निश्चित रूप से परिवर्तन का परिणाम भी अलग हो जाता है। बंगाल की बात कर लेते हैं। बंगाल पे इनका जो अध्ययन है, बोस बंगाल के इतिहास के उदाहरण भी अपनी पुस्तक में रखते हैं। इसके तहत वह एक पुरातन संस्कृति की आर्थिक असफलता के फलस्वरूप नई आर्थिक व्यवस्था की घुसपैठ, दूसरी संस्कृति की उपस्थिति और अपनी पुरातन रीतियों को छोड़ने वाले समाज में आत्मसम्मान और गर्वानुभूति की कमी का वर्णन करते हैं। ब्रिटिश उपनिवेशवाद के आगमन और पूंजीवाद की स्थापना के साथ बंगाल में आर्थिक तौर पर संकट सामने आया।
जिसने जाति व्यवस्था के स्वरूप में बड़ा बदलाव किया। बोस बताते हैं कि इसकी शुरुआत तत्कालीन सभी भारतीय वर्गों में ब्रिटिश सभ्यता से खुद को कमतर मानने से हुई। अर्थात जो भारतीय सभ्यता है उसको जो भारतीय लोग थे वो ब्रिटिश सभ्यता से कम आंकने लगे। इसके कारण तत्कालीन बंगाली समाज में ईसाई प्रभाव बढ़ता गया। इस हीन भावना के चलते जहां एक ओर भारतीयों में यूरोपियन लोगों के प्रति माथती चापलूसी का भाव बढ़ा, वहीं दूसरी ओर द्वेष और घृणा भी विकसित होती गई। बोस इसे अधीन लोगों में विजेताओं के प्रति पनपने वाली भावना बताते हैं। बोस तर्क देते हैं कि किसी जनजाति या समुदाय के विदेशी सभ्यता के तत्वों को अपनाने के पीछे जो कारण होते हैं उनमें या तो आत्मसम्मान का पूर्ण अभाव या आत्मसमर्पण, जैसा कि मुंडा और जुआंग जनजातियों में रहा, इसका भाव होता है। और फिर यह भी हो सकता है कि आत्मसम्मान का भाव तो हो, लेकिन दूसरी संस्कृति को अपनाने से इस भाव में हानि की कोई आशंका न हो। किंतु जब आत्मविश्वास का स्तर बेहद कम हो और लोग दूसरी सभ्यता से जुड़ने के कारण अपनी सांस्कृतिक पहचान के नष्ट होने को लेकर आशंकित हों, तब वे रक्षात्मक और कठोर हो जाते हैं कि हम दूसरे की संस्कृति तो अपना रहे हैं, लेकिन क्या हमारा अपना खुद का अस्तित्व, हमारा खुद का पहचान खतरे में तो नहीं आ जाएगा। ऐसी अगर भावना मन में आती है तब वे रक्षात्मक तरीके के हो जाते हैं या फिर अपने को लेके कठोर हो जाते हैं। बोस बताते हैं कि बंगाल के मामले में भारतीय समाज ने आर्थिक मोर्चे पर भले ही पूर्ण आत्मसमर्पण किया हो, लेकिन आत्मसम्मान के अवशेषों के कारण लोगों के मन मस्तिष्क में सांस्कृतिक रूप से रक्षात्मक भाव था। यह भाव कई बार मनोविकार का रूप ले लेता है। बोस जैविक संरचनाओं के आधार पर बताते हैं कि जब कोई प्रजाति किसी दूसरी प्रजाति के कारण विलुप्त होने का डर महसूस करती है तो असामान्य लक्षणों का विकास करती है। संस्कृतियों के मामले में भी कुछ इसी तरह के रक्षात्मक उपक्रम सामने आते हैं। बोस बताते हैं कि हिंदुत्व के पराभव काल में सामने आई कई विकृतियों से इसे समझा जा सकता है। जैसे कि उदाहरण के लिए हिंदुओं में प्राचीन काल से गाय का विशेष सामाजिक धार्मिक महत्व रहा है, लेकिन गो हत्या को लेकर मुस्लिमों के प्रति उपजी विरोधी भावना के गोमांस खाने वाले अन्य समुदायों लोगों के प्रति समान रूप से प्रतिरोधी नहीं होने के कारण गायों का संरक्षण सीधे तौर पर मुस्लिम विरोधी प्रतिमान बन जाता है।
अब हम बोस के मानव और संस्कृति के संबंध और जीवन की आवश्यकताओं के अनुरूप संस्कृति में बदलाव सिद्धांत के हिसाब से देखेंगे तो पाएंगे कि मुंडा, जुआंग और बंगाली समाज ने दूसरी संस्कृति के उन तत्वों को अंगीकार किया है, अर्थात एक्सेप्ट किया है, स्वीकार किया है, जो आर्थिक रूप से लाभकारी और शक्ति के प्रतीक हैं। इस प्रकार बोस यह तर्क देते हैं कि सांस्कृतिक पसंद अर्थात जो हम प्रेफरेंस देते हैं एक ये संस्कृति ज़्यादा सही है, आर्थिक और शक्ति के पहलू के आधार पर निर्दिष्ट होती है। इसका अर्थ यह हुआ कि सांस्कृतिक क्रियाकलाप आत्मरक्षण की सहज वृत्ति से प्रेरित होते हैं। बोस के अध्ययन का निष्कर्ष यह है कि सांस्कृतिक संपर्क में जिन चार तत्वों का विशेष महत्व है वे केंद्रित विचार अर्थात द सेंट्रल आइडियाज, मानसिक अभिवृत्ति अर्थात द मेंटल एटीट्यूड, संस्कृति के तत्व अर्थात कंटेंट ऑफ कल्चर और संस्कृति को संरक्षित रखने वाला आर्थिक ढांचा अर्थात economic framework with sustain culture, जो कि एक ऐसा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो कि हमारी संस्कृति को सस्टेन कर सके अर्थात आगे को बढ़ाता रहे। किसी संस्कृति के अधीन हो जाने की स्थिति में परिवर्तन का अंतिम परिणाम उसे मानने वाले लोगों की मानसिक अभिवृत्ति पर मूलतः निर्भर करता है। यही वजह है कि यदि किसी संस्कृति का अनुकरण करने वाले लोगों में अपनी संस्कृति के प्रति आत्मसम्मान और गौरव का भाव कम हो तो उसमें गहरे परिवर्तन की संभावनाएं उन संस्कृतियों के मुकाबले अधिक रहती है जिन्हें मानने वालों में अपनी संस्कृति को लेकर आत्मसम्मान का भाव होता है। तो हम देखेंगे जब हम अपनी संस्कृति को लेकर और आत्मसम्मान का कोई भाव ही नहीं होगा, हम अपनी संस्कृति को श्रेष्ठ मानेंगे ही नहीं, तो ये नेचुरल सी बात है कि हम दूसरी संस्कृति को एक्सेप्ट करना चाहेंगे या स्वीकृत करना चाहेंगे। हालांकि यदि अधीन हो चुकी संस्कृति में इस तरह का कुछ भाव बचा हो तो वह रक्षात्मक तरीकों से कुछ विशेष तत्वों को विकसित कर लेती है। ऐसी स्थिति में पुराने विचारों संस्थाओं को अधिक मान दिया जाता है, नई पहल की कम आ, कमी स्पष्ट दिखाई देती है, जबकि कुछ असामान्य तत्व भी उभरते हुए दिखते हैं। जब ये तत्व संस्कृति को विलुप्त होने से बचाने के अपने लक्ष्य में सफल हो जाते हैं तो स्वतः धीरे धीरे कम होते जाते हैं और संस्कृति एक बार फिर विकास के पथ पर सामान्य रूप से बढ़ने लगती है। अपने शोध कार्यों के दौरान बोस ने पाया कि पूर्वी भारत की जनजातियां जब हिंदू जातियों के संपर्क में आईं तो उन्होंने हिंदुओं की जीवन शैली और सांस्कृतिक पद्धतियों को अपना लिया। शीघ्र ही वे हिंदू सामाजिक ढांचे और श्रेणियों में शामिल हो गईं। इसी तरह घुरिये ने तर्क दिया है कि भारतीय जनजातियों ने धीरे धीरे हिंदू जीवन पद्धति और मूल्यों को अपनाया।
जो दो संस्कृतियों के अंतर संबंधों का परिणाम था। उन्होंने जनजातियों को पिछड़ी हिंदू जातियां, जीएस घुरिये का बहुत ही फेमस ये आ, कोट है, बताया है, जो धीरे धीरे हिंदू सामाजिक व्यवस्था में आत्मसात होती गई थी। घुरिये की ही तरह बोस भी जनजातियों को भारतीय सभ्यता का अहम हिस्सा मानते हैं। बोस बताते हैं कि अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की जनजातियों की तरह भारत की जनजातियां अलग थलग नहीं रही हैं, बल्कि उन्होंने वृहद हिंदू समाज से संपर्क संवाद स्थापित किया है। इस प्रकार अपनी पुरानी जीवन शैली को छोड़कर खेती अपनाने वाली जुआंग जनजाति धीरे धीरे हिंदू समाज में आत्मसात कर ली गई। यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि हिंदू सभ्यता से जुड़ने की इस प्रक्रिया में जुआंग जनजाति के लोगों ने अपनी रीतियों, परंपराओं, सांस्कृतिक अपनाने, अनुसरण करने की इनकी स्वतंत्रता है, अर्थात तो वो अपने खुद खुद के जो रीति रिवाज हैं वो उसी के हिसाब से अपने जो भी कर्मकांड है, क्रियाकलाप है वो करते हैं। बोस ने इसे जनजातियों के आत्मसात्मीकरण की हिंदू पद्धति कहते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये इनका की टर्म है, जनजातियों के आत्मसात्मीकरण या आत्मसातीकरण। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो n. K. Bose के द्वारा दिया गया है और जनजातियों के आर्थिक परिवर्तन के लिए ये बहुत ही अनिवार्य करार देते हैं। भारतीय सभ्यता विविधता में एकता, ये इनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि हम लोगों को समझना है। ये बार बार यूनिटी इन डाइवर्सिटी की बात करते हैं। इनकी एक बुक भी है, Indian civilization unity and diversity. Bharat भौगोलिक क्षेत्रों, धर्म, भाषाओं, पारंपरिक पहचानों, समुदायों और विभिन्न कारकों में विभिन्नताओं और विविधताओं का देश है, तो यह हम सभी को पता है। राष्ट्रीय निर्माण के दौरान भारतीय सभ्यता का अध्ययन करते हुए भारतीय विविधताओं के बीच समानता वाले तत्व कारकों पर फोकस किया। बोस का यह कार्य उस दौर में एकता और राष्ट्रीय अखंडता का भाव विकसित करने के लिए अति महत्वपूर्ण था। बोस ने भारतीय सभ्यता को विविधताओं में एकता के तौर पर प्रस्तुत किया है, जिसके लिए उन्होंने शास्त्रीय धार्मिक पाठ्य, प्रशासनिक दस्तावेजों, ग्रामीण परिवेश और जाति व्यवस्था के समग्र अध्ययन को आधार बनाया है। बोस ने अपने अध्ययन में पाया कि भारत की विशाल भौगोलिक और पर्यावरणीय परिस्थितियां, मिट्टी की गुणवत्ता, जल स्रोतों की स्थिति और अन्य भौतिक संसाधन अलग-अलग क्षेत्रों के लोगों की जीवन शैली और भोजन पद्धति पर असर डालती है। उष्णकटिबंधीय देश होने के कारण भारत प्रारंभ से ही कृषि प्रधान देश रहा है। तो ये हम सभी को पता है कि जो भारत है वो एक उष्णकटिबंधीय देश है।
जहाँ पे अगर कृषि की बात करें तो ये हमें बहुतायत में देखने को मिलती है। फसल उपज के मौसम में देश भर में त्योहारों का आयोजन होता है और पशु पक्षियों का पूजन होता है। यह बताता है कि प्रकृति जीवन के आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक पहलुओं को भी प्रभावित करती है। हालांकि भारत में सांस्कृतिक रूप से विविधताएं हैं, लेकिन विभिन्न क्षेत्रों और भाषा समूहों के बीच संस्कृति से जुड़े कुछ ऐसे तत्व हैं जो समान हैं और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बोस मानते हैं कि यह एक रूपता ही भारतीय सभ्यता है जो जाति व्यवस्था की परंपरा से विकसित हुई है और सदियों से भारतीय लोगों के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन को संचालित करती रही है। इसके अतिरिक्त विभिन्न धार्मिक पंथों, उपासना विधियों और संतों द्वारा धार्मिक सामाजिक सुधारों के लिए किए जाने वाला देशाटन ने भारतीय सभ्यता को एक समान बनाने में मदद की है। बोस तर्क देते हैं कि भारतीय समाज की प्रकृति जो है वो पिरामिड की तरह है। यहाँ जन के बीच विश्वास और महत्वाकांक्षाओं के लिहाज के आधार बिंदु अर्थात जो कि निम्न जातियाँ, श्रमिक और निम्न वर्ग हैं, में अधिक विविधता मिलती है, जबकि उच्च वर्गों के बीच में कम विविधता मिलती है। तो ये आ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये सिन्हा के द्वारा वो किया गया है। उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ चौंसठ तक एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के निदेशक रहने के दौरान बोस ने भारतीय समाज के राष्ट्रीय स्तरीय शोध के लिए पांच चरणों को अपनाने का सुझाव दिया था। तो ये पांच चरण कौन से थे ये हम लोग देखेंगे। पहला चरण है कि पूरे भारत में संस्कृति के तत्वों के वितरण का अध्ययन और इनके वितरण के पैटर्न, भाषाई विभिन्नताओं का मानचित्रात्मक वर्गीकरण करना। दूसरा चरण इन्होंने कहा कि आ, मिट्टी के जो बर्तनों के निर्माण हैं, धातु शिल्पकला जैसी प्राचीन भारतीय शिल्पकलाओं और तरीकों का अध्ययन करना। तीसरा इन्होंने कहा है कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों की सामाजिक व्यवस्थाओं में शिल्प और जाति व्यवस्थाओं का अध्ययन करना। चौथा चरण है कि मठ, राज्यों और मठों जैसे भारतीय समाज के प्राचीन स्थापत्यों का अध्ययन करना। और पांचवा और आखिरी चरण इन्होंने बताया है कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में जनजातीय अभियानों, जनजातियों और व्यवसायों में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया का अध्ययन करना। अपने शोध कार्यों को लेकर बोस जो है वो बेहद धुनी थे और चाहते थे कि युवा शोधकर्ता मानव जातीय विज्ञान शोध को राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करें। उन्होंने जातियों, बर्तन निर्माण, बुनकर, जेल सॉरी तेल निर्माण जैसे भारतीय प्रचलित व्यवसायों, जीवन शैली के तरीकों, सांस्कृतिक और धार्मिक जीवन को लेकर आंकड़ों के संग्रहण पर जोर दिया। यद्यपि चौधरी पाते हैं कि बोस के लिए भारतीय सभ्यता हिंदू सभ्यता से जुड़ी थी। भारतीय सभ्यता पर बोस के अध्ययन अधिकतर हिंदू समाज की विभिन्न संस्कृतियों के संक्रमण पर आधारित है, जो बताते हैं कि हिंदुत्व को धीरे धीरे इन संस्कृतियों के शीर्ष पर पहुंचता है। तो जो हिंदुत्व है वो धीरे धीरे इन संस्कृतियों के शीर्ष पर पहुंचता है। हालांकि हिंदुत्व को लेकर उनका विचार धर्म से अधिक संस्कृति का है, जो सबको आत्मसात करता है। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट कुछ थे जो कि बहुत ही डिटेल में हम लोग N.K. Bose के बारे में समझे। इनसे संबंधित कुछ पुस्तकें हैं वो हम लोग देख लेते हैं। My days with Gandhi very very important book है। यहाँ पे ट्राइबल लाइफ इन इंडिया आप लोग देख सकते हैं, ये भी इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है। The structure of Hindu society ये भी बहुत ही अच्छी बुक है, इम्पॉर्टेंट बुक है इनके द्वारा। भारत का ग्रामीण जीवन एकता और विविधता, ये हिंदी में आप लोगों को बुक दिख रही है N. K. Bose के द्वारा। सेलेक्शंस फ्रॉम गांधी, तो आप सभी को पता है कि गांधी की पे भी इन्होंने तीन चार किताबें लिखी हैं। Canons of Orissan architecture very very important book जो कि आप लोगों को याद रखना है, ये बुक एग्जाम में पूछ भी दिए गए हैं। Studies in Gandhism N K Bose के द्वारा, ये बुक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक्सक्वे एक्सकेवेशंस इन मयूरभंज, तो ये बुक जो है वो विभिन्न एग्जाम में पूछ दिया गया है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक भी है। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट बुक्स थे जिनका हम लोग फ्रंट पेज कवर देखें। उम्मीद है दोस्तों कि N.K. Bose के बारे में आप लोगों ने डिटेल में समझा और आज का लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि आप लोगों को मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आता है, मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं, तो आप लोग लाइक किया करिए, हमें कमेंट करके ज़रूर बताया करिए, क्योंकि कमेंट करने से ये एक दो तरफा कम्युनिकेशन होता है। ऐसा हम नहीं होता है कि मैं सिर्फ आप लोगों से कनेक्ट हो रही हूँ, बल्कि आप लोग भी हमसे कनेक्ट होते हैं तो अच्छा लगता है। तो इसलिए आप लोग कमेंट ज़रूर किया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।